Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA। लगा रखा है जोर पूरा सबने और लगा के रखना, ठीक है। मुझे पता है कि आप लोगों ने लगाया हुआ है, है ना, और बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हारनी है। दो महीने जो हैं अभी ये, इसमें बड़ी सारी चीजें ना एकदम से अपनी तरफ खींचेंगी। कोई और पेपर निकल जाएगा, वो खींचेगा कि ये पेपर भर देता हूँ, इसमें पोस्ट बहुत ज्यादा है। कोई दोस्त अट्रैक्ट करने लगेगा, चल भाई घूमने चलते हैं। कोई परिवार की शादी आ जाएगी, भाई यार ये कजन के साथ तो बहुत बनती है मेरी, इसकी शादी में कैसे ना जाऊं, कम से कम पांच दिन तो जाना पड़ेगा। घर वालों का कुछ ना कुछ रहेगा ब्लैकमेल, तू हमारे लिए तो टाइम देता नहीं है, देती नहीं है, दोस्त अभी बुला ले, अभी उठ के चला जाए, चाहे तुम नहीं जाते फिर भी तुमको सुनने को मिलेगा। ये ये सब यूनिवर्सल है। तो इन यूनिवर्सल प्रेशर्स के अंदर नहीं आना है अगले दो महीने, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है पूरे का पूरा। ओके ऑलराइट। तो गाइज इसके अंदर EPFO APFC 2015 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। History के नाइन क्वेश्चंस हैं। ऑलरेडी मैं आपके साथ EPFO का, AOEO का जो 2021 में पेपर हुआ था वो डिस्कस कर चुका हूं। मैथ्स और इंग्लिश के कंपोनेंट्स मैं डिस्कस नहीं करूंगा। ओके, इंग्लिश का तो वैसे AOEO में मैंने कर दिया था, पर मैथ्स और इंग्लिश के कंपोनेंट्स मैं डिस्कस नहीं करूंगा। उसके अलावा हम बाकी के सारे कंपोनेंट्स डिस्कस करेंगे। History में नौ क्वेश्चन आए थे और काफी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है History का। So let us discuss them. And उससे पहले PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों, PDF आप सब्सक्राइब कर सकते हो। लेकिन अगर आप एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स ले रहे हो जो UPSC EPFO जिस पे आप कोड यूज करते हो 50% ऑफ के लिए, अगर आप ये कोर्स ले रहे हो तो आपको अलग से PDF का सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन पे आ जाए, क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस के अंदर क्वेश्चन था, first battle of Panipat, Vietnam war, French revolution, first gulf war, world war one. Chronology based question UPSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो इसको अच्छे से करके जाना है। तो जी chronological sequence, okay, first battle of Panipat, all right, Mughals की foundation, Vietnam war, gulf war, world war war, ये तो बहुत ज्यादा मॉडर्न हो गए। तो सबसे पहले तो देखो ना फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, ना फ्रेंच वियतनाम वॉर हुआ, ना गल्फ वॉर हुआ, ना वर्ल्ड वॉर हुआ। सबसे पहले तो अपना बैटल ऑफ पानीपत ही हुआ था, 1526 के अंदर हुआ था, है ना। तो ऑप्शन नंबर वन सबसे पहले आएगा। देखो बी और सी तो मेरे वैसे ही उड़ गए, ठीक है, बी और सी मेरे वैसे ही उड़ गए। अब मेरे पास बचता है one five three two four, one three five two four. Okay, अब।
इसके बाद फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ आपका एटीन सेंचुरी में। ओके, फ्रेंच रेवोल्यूशन एटीन, ये तो देखो सारे मॉडर्न डे हैं, ये आफ्टर इंडिपेंडेंस हुआ इंडिया का, ये भी आफ्टर इंडिपेंडेंस हुआ 1992 में, ये 1960s में हुआ, तो ये तो सब बहुत बात की बात है। वर्ल्ड वॉर भी आपका ट्वेंटियथ सेंचुरी की बिगिनिंग में हो गया, ठीक है, 1914 में। तो अल्टीमेटली फ्रेंच रेवोल्यूशन आना है आपका, तो वन थ्री होएगा, ऑप्शन ए भी एलिमिनेट हो गया। तो सिर्फ दो के आइडिया लग जाने से आपके बाकी सारे ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। So answer will be D. तो थोड़ा थोड़ा इनके बारे में देख लेते हैं, इन सब वॉर्स के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन गैदर कर लेते हैं कि अगर साइड क्वेश्चन है। देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने का मोटिव सिर्फ ये नहीं होता कि आंसर देख लिया, आंसर तो ऑनलाइन अवेलेबल है, ये कोई ऐसा थोड़ी है कि मैं कोई अलादीन के चिराग में से सवाल निकाल करके लाया हूँ। इंटरनेट पर सर्च करोगे क्वेश्चन मिल जाएंगे। एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो देखो पहला बैटल ऑफ पानीपत तुम जानते हो 1526 के अंदर हुआ, और किसके बीच में लड़ा गया था ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बाबर एंड इब्राहिम लोदी। इस वाले लेक्चर के अंदर होमवर्क बहुत ज्यादा देने वाला हूं। पहला होमवर्क आपका ये है, होमवर्क नंबर वन जो आपको ध्यान में रखना है, एंड मैं भी अपने पास नोट करके इसको रखूंगा कि मैंने आपको क्या क्या बेसिकली होमवर्क दिया था, ताकि हम जब नेक्स्ट वीडियो डिस्कस करेंगे पीवाईक्यूज का, उसमें हम सबसे पहले वही डिस्कस करेंगे। ओके, तो होमवर्क नंबर वन है आपका, आपको मुझे ये बताना है कि जितने भी बैटल ऑफ पानीपत हुए हैं वो किसके किसके बीच में हुए हैं, ठीक है, बैटल ऑफ पानीपत कितने हुए हैं, किस किस के बीच में हुए हैं और कौन कौन उसमें विक्टोरियस रहा है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ये जो पहला बैटल था दो, इस ये बाबर और इब्राहिम लोदी में हुआ था और इसी से फाउंडेशन हुई थी मुगल एम्पायर की इंडिया में। Babur defeated Ibrahim Lodi and Mughal empire की फाउंडेशन उन्होंने रखी इंडिया के अंदर। फ्रेंच रेवोल्यूशन की बात करें तो देखो फ्रांस में लोग दुखी थे अपने राजा से, ठीक है, क्योंकि वहां पे लोगों को ब्रेड खाने को नहीं मिलता था और वो केक खाते थे। ये बड़ी एक फेमस सेइंग है कि लोगों के पास ब्रेड खाने के लिए पैसे नहीं थे, लेकिन वहां पर केक, जो राजा रजवाड़े होते थे केक खाया करते थे। तो 14 जुलाई 1789 की डेट को क्या हुआ, पेरिस के अंदर बड़ी अशांति फैली हुई थी, ठीक है। तो अशांति क्यों फैली हुई थी? राजा ने हुक्म दिया अपनी सेना को कि भैया जी आप सिटी के अंदर आ जाएं, और ये अफवाह फैल गई, ये र्यूमर्स फैल गए लोगों के बीच में कि आर्मी को राजा ने सिटी में इसीलिए आने का ऑर्डर दिया है ताकि जो नागरिक हैं उनके ऊपर फायर ओपन किया जा सके, ठीक है, क्योंकि विद्रोह की कहीं ना कहीं चिंगारी जो है वो लगी हुई थी, तो इसीलिए राजा ऐसा कर रहा होगा। और ये अफवाह सुनकर के अराउंड सेवन थाउजेंड मेन और वुमेन जो है वो टाउन हॉल के आगे, राजा के महल के आगे आकर के खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि हम ये लोगों की मिलिशिया एक क्रिएट करेंगे। एंड यहीं से शुरुआत होती है आपकी फ्रेंच रेवोल्यूशन की। तो ब्रॉडली 1789 वाला आ गया।
वर्ल्ड वॉर वन जिसको आप ग्रेट वॉर भी कहते हो, ये आपका शुरू हुआ था 28 जुलाई 1914 को और खत्म हुआ 11 नवंबर 1918 को। वॉर लड़ा गया था एलाइड पावर्स और सेंट्रल पावर्स के बीच में। एलाइड पावर्स में मेनली मेंबर कौन थे? फ्रांस, रशिया, ब्रिटेन। यूएस ने भी इसको ज्वाइन किया लेकिन काफी लेट ज्वाइन किया, 1917 में ज्वाइन किया। तो एलाइड पावर्स में आपके फ्रांस, रशिया, ब्रिटेन और यूएस आ गए और सेंट्रल पावर्स जो थी उसमें थे आपके Germany, Austria Hungary, Ottoman Empire and Bulgaria. अब इसके अंदर वर्ल्ड वॉर वन के अंदर कौन विक्टोरियस था? एलाइड पावर्स जो थे दीज वर विक्टोरियस। ओके, इन्होंने ये बेसिकली लड़ाई जीती थी। उसके बाद बात करते हैं वियतनाम वॉर की। तो वियतनाम में इंडिपेंडेंस के बाद बड़ा कंफ्लिक्ट चल रहा था एंड अल्टीमेटली वियतनाम का पार्टीशन हो गया नॉर्थ वियतनाम और साउथ वियतनाम में, ठीक है। और इसी के साथ वियतनाम में एक नई फ्रीडम मूवमेंट शुरू हुई। बेसिकली जो वियतनाम के सपोर्टर्स थे वो क्या चाहते थे कि वियतनाम को यूनाइट कर दिया जाए। अब जो साउथ वियतनाम था उसके पास था यूएस का सपोर्ट, ठीक है। और जेनीवा कॉन्फ्रेंस हुई थी एक, उसमें ये डिसीजन हुआ था कि इलेक्शंस करे जाएंगे और फिर डिसाइड होगा कि वियतनाम को यूनिफाई करना है या नहीं करना। लेकिन साउथ वियतनाम जिसके पास यूएस का सपोर्ट था, इन्होंने रिफ्यूज कर दिया, भाई हमें नहीं कराने इलेक्शन इलेक्शन, हम तो अलग ही रहेंगे, नॉर्थ और साउथ अलग अलग रहेंगे। इससे क्या हुआ, साउथ वियतनाम के अंदर जो लोग थे उनके अंदर विद्रोह जो है वो जमा होना शुरू हो गया, ठीक है। और यूएस तो चाहता ही नहीं था कि वियतनाम की यूनिफिकेशन हो एक कम्युनिस्ट पार्टी की लीडरशिप के अंदर, क्योंकि नॉर्थ में कम्युनिस्ट सपोर्ट था पूरे का पूरा। अल्टीमेटली लोगों के अंदर गुस्सा था साउथ वियतनाम में, साउथ वियतनाम की सरकार के अगेंस्ट, एंड इसी के साथ सिविल अनरेस्ट वहां पर शुरू हो गया। एंड यूएस ने इस साउथ वियतनाम के अंदर ये जो अपराइजिंग हुई इसको दबाने के लिए मैसिव मिलिट्री इंटरवेंशन किया। हजारों की संख्या में अमेरिकन ट्रूप्स को यहाँ पर भेजा गया एडवांस वेपनरी के साथ to suppress the popular uprising. Rambo movie जो है वो आपने शुरू में देखा होगा, रैम्बो की सेकंड मूवी के अंदर वो वियतनाम में ही जाता है रैम्बो, ओके। तो यूएस वाले क्या करते थे उस टाइम पर, ये जो पीरियड था ना यूएस का, जब भी इनका किसी कंट्री के साथ कंफ्लिक्ट होता था ये मूवी बना देते थे, जैसे रैम्बो बना दी, या आपने देखा होगा उस पीरियड की जितनी मूवीज हैं मिशन इम्पॉसिबल वगैरह के जो शुरू के पार्ट्स थे उसमें सब में वो रशिया को विलन दिखाते थे। सिमिलरली यहाँ पर वो वियतनाम को विलन दिखाएंगे। अल्टीमेटली यूएस का ये एजेंडा होता था, वो अपनी मूवीज के थ्रू, क्योंकि उसको पता था यूएस को कि उसकी मूवी सारी दुनिया में लोग देख रहे हैं, तो वो अपने लिए सिंपैथी गेन करता था इन मूवीज से, ठीक है। इन मूवीज से वो क्या करता था, अपने लिए सिंपैथी गेन करता था कि देखो हम तो ह्यूमन राइट्स के लिए लड़ रहे हैं, हम हैं अच्छे लोग, ओके। तो काफी सालों तक ये वॉर चला। अल्टीमेटली वियतनाम से यूएस को फिर विड्रॉ करना पड़ा, बिकॉज वियतनाम का भी वही वाला सिस्टम था यार जो अफगानिस्तान का सिस्टम है। अफगानिस्तान में बड़ी बड़ी गुफाएं हैं पहाड़ों के अंदर जिनको ट्रैक कर पाना इम्पॉसिबल है। सिमिलरली वियतनाम के अंदर जंगल था जो रिबेल्स को अल्टीमेटली हेल्प कर रहा था और अमेरिका को अल्टीमेटली वहां से बाहर ही निकलना पड़ा। Okay, but this Vietnam war ultimately काफी सालों तक चला, 1960 से लेकर के 75 का जो पीरियड था। गल्फ वॉर की बात करें तो गल्फ वॉर आपने मूवी देखी होगी, अक्षय कुमार की आई थी मूवी एयरलिफ्ट। तो एयरलिफ्ट के अंदर भी क्या दिखाया कि भाई इराक ने कुवैत को इन्वेड कर दिया 1990 में, इराक कुवैत को इन्वेड कर देता है, ठीक है, और फिर अल्टीमेटली उसको एनेक्स कर लेता है। अब पूरी दुनिया में बड़ी कोशिश की गई इराक को समझाने की, भाई ऐसा मत करो, बुरी बात है, दूसरे देशों के ऊपर चढ़ाई मत करो, बट इराक माना नहीं, जिद्दी था। तो यूएन ने अलाउ किया, फिर यूएन ने एक रेजोल्यूशन पास किया कि कुवैत को बाय फोर्स लिबरेट कराओ, कि बातचीत तो चल नहीं रही है, अब डंडे का इस्तेमाल करके कुवैत को रिलीज कराओ। और ये one of the most dramatic decision था क्योंकि यूएन को बनाया गया था लड़ाइयां अवॉइड करने के लिए, ठीक है। और यूएस प्रेसिडेंट जॉर्ज बुश थे उस टाइम पर, जो उन्होंने तो इसको बोला ये एक नए वर्ल्ड ऑर्डर की शुरुआत है, जब बेसिकली यूएन ने ये रेजोल्यूशन पास किया। अराउंड 6,60,000 ट्रूप्स को भेजा गया, 34 कंट्रीज थी जिसके अंदर, जिन्होंने इराक के अगेंस्ट ये लड़ाई लड़ाई लड़ी एंड उसको हराया, which came to be known as the first Gulf War. तो 1992 का ये पीरियड था, 1990s से 92। ओके, तो ये था आपका फर्स्ट गल्फ वॉर। ऑलराइट, तो अब आपको आपके सारे वॉर्स और इंसिडेंट्स जो हैं वो क्रोनोलॉजी के अंदर क्लियर हो गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a branch of scholarship that flourished in Europe particularly from the 15th to 18th century and was devoted to the appreciation. सबसे पहला पॉइंट है कि भैया ब्रांच ऑफ स्कॉलरशिप यानी कि कुछ स्टडी से रिलेटेड है, यूरोप के अंदर फ्लरिश हुआ 15 से 18वीं सदी तक। Appreciation, chronicling and classification of historic and non organic relics, monuments and old text referred to. ये ना as it is definition NCERT के अंदर गिवन है। बहुत सारे बच्चे ने इसका आंसर History लगाए थे, बट इसका आंसर जो है दैट इज एंटीक्वेरियनिज्म। ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है। Okay, answer will be option D. Next question के ऊपर आ जाओ, स्त्रीधन। स्त्रीधन के ऊपर क्वेश्चन मल्टीपल एग्जाम्स में मल्टीपल टाइम्स यूपीएससी पूछ चुका है। सो, आपको बताना है करेक्ट क्या है स्त्रीधन से related. Number one, various types of movable property gifted to a women on various occasions during her lifetime. Various types of movable property gifted to a woman on various occasions during her lifetime. Okay, next आ जाता है Various types of movable property gifted to a woman at the time of her first marriage, specifically कि भाई पहली शादी के टाइम पर जो मिला है वो स्त्रीधन है, ठीक है। Number 3, on the women's death this wealth could be inherited by her children and husband, बच्चे और पति इनहेरिट करेंगे, उनके पास जाएगा। नंबर 4 कहता है on the women's death this wealth could, could be inherited by her natural legally adopted children with none of the sons in law having any claim on any part thereof, कि बच्चों को अधिकार है लेकिन दामाद सन इन लॉ के पास कोई अधिकार नहीं है। आपको बताना है कौन सा करेक्ट है। तो देखो इसके अंदर ना एलिमिनेशन बहुत इजीली होगा। सबसे पहले तो जो स्त्री धन होता है ना उसके ऊपर पति का कोई भी अधिकार नहीं होता, बच्चों का अधिकार होता है सिर्फ, पति का कोई अधिकार नहीं होता। तो इनहेरिटेंस पति के पास नहीं जाएगी, हस्बैंड के पास नहीं जाएगी। तो 3 तो गलत है, 3 गलत है तो मेरा ऑप्शन ए एलिमिनेट हो गया, मेरा ऑप्शन डी एलिमिनेट हो गया। उसके बाद इसके अंदर, अ, जो, अ, सेकंड पॉइंट है ना, ऑन हर फर्स्ट मैरिज, ऐसा नहीं होता, पूरी लाइफ टाइम के अंदर जो बेसिकली उसको वेरियस ओकेजन्स के ऊपर मिलता है ना वो उसका स्त्रीधन है। दिवाली के ऊपर, होली के ऊपर, इंडिया के अंदर होते हैं ना वेरियस फेस्टिवल्स जहाँ पर शगुन मिलता है एक तरीके से, अ, वुमेन को, तो वो पूरे का पूरा आता है। फर्स्ट मैरिज वाला इसके अंदर कोई कंसर्न नहीं है, तो इसीलिए सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है। सेकंड स्टेटमेंट भी गलत है तो मेरा आंसर, अ, जो बी ऑप्शन है वो भी एलिमिनेट हो गया। मेरे पास एक ही ऑप्शन बचता है फिर सी, तो मेरा आंसर यहाँ पर सी ही होगा, ठीक है। तो स्त्री धन, अ, is the धन, अ, is the property which women are allowed to retain the gifts they received on occasion of their marriage as stridhana. Okay, literally जिसको हम वुमेन वेल्थ बोलते हैं। This could be inherited by their children without the husband having any claim on it. Okay, और सन्स इन लॉ जो होते हैं, दामाद जो होते हैं, उसका भी इसके ऊपर कोई क्लेम नहीं होता, ठीक है। इसीलिए फोर्थ स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि सन इन लॉ या सन, हाँ, सन इन लॉ का कोई क्लेम इसके ऊपर नहीं होगा। ओके, तो इसीलिए फोर्थ स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। ओके, चलें नेक्स्ट है, the Khilafat committee accepted Mahatma Gandhi's suggestion for a non violent non cooperation protest against the government in its meeting at. Khilafat committee की मीटिंग की बात हो रही है। बहुत से इस बच्चे ने इसका आंसर जो है नागपुर बॉम्बे टाइप में, अ, लगाए आए थे। अ, नागपुर के अंदर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो फाइनली अप्रूव हुआ था ना, ठीक है, नागपुर लगा करके आए थे बहुत से बच्चे इसका आंसर। लेकिन यहाँ पर कांग्रेस की मीटिंग की बात नहीं हो रही है, खिलाफत कमेटी की मीटिंग की बात हो रही है जहां पर उन्होंने एक्सेप्ट किया था। आंसर है इसका ऑप्शन सी इलाहाबाद। इसी तरीके से बच्चे पेपर में कंफ्यूज होते हैं, बहुत सारे बच्चे बड़ी एक्साइटमेंट में इसका आंसर नागपुर लगा करके आकर के खुश हुए थे, अरे वाह हमने सही कर दिया, बट आंसर था इलाहाबाद, क्योंकि खिलाफत कमेटी की बात हो रही है, नॉ कांग्रेस के सेशन की बात नहीं हो रही, खिलाफत कमेटी की मीटिंग की बात हो रही है।
तो खिलाफत मूवमेंट के ये कुछ की पॉइंट्स आपको पता होना चाहिए। खिलाफत मूवमेंट का मेन एम क्या था कि ब्रिटिश अपना एटीट्यूड चेंज करें टर्की के टुवर्ड्स और खलीफा को रिस्टोर करें। टर्की जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हार गया था, काफी हार्श टर्म्स उसके ऊपर इम्पोज की गई थी under the treaty of Sevres, and Muslims को लगा यार ये तो बहुत बेइज्जती हो गई है, एंड अल्टीमेटली दे वांटेड कि ये अपना एटीट्यूड चेंज करें टर्की की तरफ, एंड खिलाफत मूवमेंट इसीलिए उन्होंने शुरू किया। कांग्रेस ने इसको सपोर्ट किया, मौलाना अब्दुल अबुल कलाम आज़ाद, एम ए अंसारी, सैफुद्दीन किचलू, अली ब्रदर्स, ये प्रोमिनेंट लीडर्स थे खिलाफत मूवमेंट के। अल्टीमेटली 1919 में एक जॉइंट कॉन्फ्रेंस हुई हिंदूज एंड मुस्लिम्स की महात्मा गांधी के अंडर, एंड महात्मा गांधी बड़ा इंटरेस्टेड थे इस खिलाफत मूवमेंट के अंदर क्योंकि उन्हें लगा ये एक बहुत अच्छा सोर्स होगा हिंदू और मुस्लिम की यूनिटी प्रमोट करने के लिए। फरवरी 1920 में महात्मा गांधी जी ने सजेस्ट किया खिलाफत कमेटी को कि एक non violent non cooperation movement शुरू करते हैं सरकार के खिलाफ, जिसके अंदर कांग्रेस और खिलाफत मूवमेंट एक साथ काम करेंगे। फाइनली जून 1920 के अंदर खिलाफत कमेटी ने इलाहाबाद की अपनी एक मीटिंग में इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया। ये जो नॉन कॉपरेशन का प्रपोजल दिया था ना गांधी जी ने फरवरी के अंदर, उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो इलाहाबाद के अंदर ये एक्सेप्ट हुआ था, ये याद रखेंगे। Next question, which of the following statement reflect the distinctive feature about 6th century BCE Ganas और संघास? गनास और संघास के ऊपर क्वेश्चन है। The ancient Indian Ganas were oligarchies. Oligarchies basically क्या होता है, जहां पर there are more than one ruler, ठीक है, एक सिंगल रूलर नहीं होगा, मल्टीपल रूलर्स होंगे। The ancient Indian Ganas were non monarchical states. Magadha, Kosala, Vatsa and Avanti were the most powerful states of that era. The procedures of the Buddhist monastic order were patterned on the Sangha politics. Okay. So देखो इसके अंदर सबसे पहले तो गना और संघा क्या होता है, जिसको वो पता है वो इसका आंसर बहुत इजीली कर सकता है। आंसर इसका है आपका ऑप्शन बी, चारों स्टेटमेंट ठीक है। एंशिएंट गनाज जो थे वो ऑलिगार्चीज होते थे, मोर देन वन रूलर होता था, एंड इसीलिए these were called as non, जो गनाज होते थे these were non monarchical states, इसमें कोई भी परमानेंट एक राजा नहीं होता था, मोनार्क नहीं होता था। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपका सही है। मगध, कोसाला, वत्सा, अवंती सबसे पावरफुल स्टेट्स थे उस समय के, और बुद्धिस्ट मोनेस्टिक ऑर्डर के अंदर भी संघा का जो पूरे का पूरा पैटर्न था, जो संघा पॉलिटिक्स का पैटर्न था, उसी को अडॉप्ट किया जाता था। तो गनाज और संघास को मोटा मोटा हम समझेंगे। इन गना और संघा there were not one but many rulers, इसीलिए ऑलिगार्चीज थे। कई बार तो thousands of men use to rule together, okay, और जितने भी इसमें बेसिकली रूलर्स होते थे सबको राजा बोला जाता था। ये रिचुअल्स भी एक साथ परफॉर्म करते थे, असेंबलीज के अंदर मिलते थे, और डिसीजन जो है वो डिस्कशन और डिबेट से होता था।
अगर फॉर एग्जांपल किसी के ऊपर हमला करना है तो ऐसा नहीं है कि एक सिंगल पर्सन डिसीजन ले लेगा, एक मीटिंग होगी एंड उसमें वो डिसाइड करेंगे कि what has to be done. लेकिन एक इसका नेगेटिव पॉइंट था जो आपको ध्यान में रखना है, जो फर्दर आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि, अ, वुमेन्स दासाज यानी कि स्लेव्स एंड जो कामकारास थे वो इन असेंबलीज में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते थे, वो निषेध था। बुद्धा और महावीरा दोनों ये गनाज और संघाज, अ, वाले एरियाज को बिलोंग करते थे। एंड बुद्धा की अगर हम बात करें तो जैसे जैसे बुद्धा की फॉलोइंग बढ़ी तो, अ, Buddha also founded a sangha which was known as the organisation of monks, और इसके अंदर भी जो संघा पॉलिटिक्स थी वो उसी, उसी पैटर्न के ऊपर इसको अरेंज किया गया था। Every decision in the sangha was taken with you know एक कंसाइंस बिल्ड करने की यहाँ पर कोशिश की जाती थी, ठीक है, एक, अ, म्यूचुअल डिसीजन पे आने की यहाँ पर कोशिश की जाती थी। Okay, next question, what is the chronological sequence of following developments? Decline in export of Indian cotton, cotton boom in India, civil war in America. देखो ये मैंने आपको पहले भी बताया है इसके बारे में। कॉटन बूम इंडिया के अंदर आ चुका था, ब्रिटिशर्स आए इंडिया में और इंडिया में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया। यहाँ पर हम, अ, कॉटन बूम की बात जब कर रहे हैं तो बेसिकली हम रॉ कॉटन की बात कर रहे हैं। तो बेसिकली हुआ क्या, इंडिया, अ, ब्रिटेन के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ चुका था, उन्होंने ये देखा कि यार इंडिया जैसा कॉटन कहीं पर नहीं मिल रहा, तो इंडिया से उन्होंने कॉटन जो है वो लेकर के जाना शुरू कर दिया, ठीक है, कॉटन उन्होंने लेकर के जाना शुरू किया, वहां पर उसको मैन्युफैक्चर करेंगे और फिर पूरी दुनिया में कपड़ा बना करके भेजेंगे। तो कॉटन बूम इन इंडिया सबसे पहले आया। ओके, सो यहाँ पर आपका 2 आएगा सबसे पहले। ओके, तो ए और सी तो कैंसिल हो गया। उसके बाद 1860s के अराउंड सिविल वॉर हो गया अमेरिका के अंदर। सिविल वॉर में ये बूम और ज्यादा बढ़ा और ज्यादा जो है बूम इंक्रीज हुआ, क्योंकि सिविल वॉर था, America one of the supplier था कॉटन का पूरी दुनिया के अंदर, तो वो कहीं ना कहीं सिविल वॉर की वजह से और ज्यादा इंडिया की कॉटन की डिमांड बढ़ी। तो उसके बाद 2, उसके बाद 3 आएगा, तो ऑप्शन डी भी एलिमिनेट हो गया, बी आ जाएगा आपका करेक्ट आंसर। और जैसे ही सिविल वॉर खत्म हुआ उसके बाद धीरे-धीरे इंडिया के कॉटन के एक्सपोर्ट के अंदर डिक्लाइन आना शुरू हो गया कंपैरेटिवली। सो यहां पर आपका correct answer will be option B. Next question, which of the following industries were first established during the British rule in India? सबसे पहले एस्टैब्लिश की जाने वाली इंडस्ट्रीज ब्रिटिश इंडिया के टाइम पर, and these were guys your cotton और जूट इंडस्ट्री सबसे पहले एस्टैब्लिश हुई थी। तो पहली कॉटन मिल बॉम्बे के अंदर सेटअप हुई थी 1854 में। ओके, एंड प्रोडक्शन में 2 साल बाद प्रोडक्शन शुरू हो गई। 1862 तक अराउंड 4 मिल्स आ चुकी थी, अ, इंडिया के अंदर। ये स्पिंडल्स और लूम्स का नंबर याद करने की कोई जरूरत नहीं है। सेम टाइम पर अराउंड जूट मिल्स बंगाल के अंदर इस्टेब्लिश शुरू होनी शुरू हुई, पहली 1855 में, एंड उसके बाद 7 ईयर लेटर्स 1862 में। तो कॉटन और जूट इंडस्ट्री जो थी ये सबसे पहले इंडिया के अंदर आई ब्रिटिश रूल के टाइम पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑल इंडिया रेडियो से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स आपको गिवन है। पहला statement, it is governed by the Prasar Bharati board. दूसरा, it was so named in 1936। तीसरा, it does not provide DTH services. चौथा, FM Rainbow and FM Gold are its subsidiary channels. तो देखो इसमें क्या होगा, प्रसार भारती बोर्ड इसको गवर्न करता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। ये ऑल इंडिया रेडियो को आपके प्रसार भारती बोर्ड गवर्न करता है, तो ऑप्शन वन जिसमें नहीं है उसको काट दो। It was so named in 1936. Yes, All India Radio was named as All India Radio in 1936. Okay, so this will be, uh, correct. Okay, second option is correct. तो सेकंड ऑप्शन जिसके अंदर नहीं है वो एलिमिनेट कर दो, सेकंड सबके अंदर है। It does not provide DTH service, DTH service ये प्रोवाइड करता है, तो ऑप्शन थ्री गलत है। ऑप्शन थ्री गलत है तो आपका ये भी गया और ये भी गया, आंसर सी बचेगा। एफएम रेनबो और एफएम गोल्ड इसके सब्सिडरी चैनल्स हैं। Okay, so All India Radio basically देखो रेडियो, रेडियो ब्रॉडकास्टिंग इंडिया में स्टार्ट कब हुई, 1923 में। ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आपने ध्यान में रखने हैं। 1923 के अंदर स्टार्ट हुई थी by the Radio Club of Bombay, और जैसे ही ये स्टार्ट हुआ इमेंसली पॉपुलर हो गया, सोशियो कल्चरल लाइफ लोगों की चेंज हो गई एंड एक तरीके से हर घर घर में पहुंच गया रेडियो। सरकार ने देखा यार ये बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, एक अच्छा कम्युनिकेशन का मोड है, सरकार को कुछ भी कम्युनिकेट करना हो लोगों से तो काफ़ी इजीली कम्युनिकेट कर सकती है, और इसीलिए सरकार ने रेडियो को अपने कंट्रोल के अंदर ले लिया 1931, 1930 में under the Indian broadcasting system. And ultimately इसको ऑल इंडिया रेडियो बोला गया। 1936 में इसका नाम चेंज कर दिया गया। ये जो रेडियो क्लब ऑफ बॉम्बे था, ऑल इंडिया रेडियो इसको नाम रख दिया 1936 में। एंड 1957 में दोबारा इसका नाम चेंज हुआ जब हमने इसको आकाशवाणी में बोल दिया, ठीक है। प्रसार भारती बोर्ड के अंदर आता है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। न्यूज सर्विस डिवीजन जो है ऑल इंडिया रेडियो ब्रॉडकास्ट का, वो अराउंड 647 बुलेटिन डेली देता है मल्टीपल लैंग्वेजेस के अंदर, जिसमें एंड uh, जो सोर्स होता है वो होम, रीजनल, एक्सटर्नल या डीटीएच सर्विसेज के थ्रू होता है। तो जो पॉइंट था डीटीएच सर्विस ये नहीं प्रोवाइड करता, वो गलत हो जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट आ जाता है question Gandhi Irwin pact of 1931। ये लास्ट क्वेश्चन है जो हिस्ट्री का था APFC के अंदर। गांधी इरविन पैक्ट के main aspects, okay, suspension of the civil disobedience movement, दूसरा to take part in the then forthcoming Simla conference, तीसरा pay taxes for the period of civil disobedience movement, चौथा रिलीज ऑफ पॉलिटिकल प्रिजनर्स। ये थोड़ा सा इजी क्वेश्चन है, एलिमिनेशन भी इसके अंदर काफी हेल्प करेगा, ठीक है। सो, uh, देखो suspension of civil disobedience movement, ये एकदम सही स्टेटमेंट है। तो पहला ऑप्शन जिसमें नहीं है वो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। ओके, उसके बाद शिमला कॉन्फ्रेंस की नहीं थी बात उस टाइम पर, शिमला कॉन्फ्रेंस तो आगे चल करके हुई है। यहाँ पर थी बात किसके अंदर पार्टिसिपेट करने की, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो लंदन के अंदर हो रही थी। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है। सेकंड अगर गलत है तो ठीक है, सेकंड वाले तो ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुके हैं। Pay taxes for period of civil disobedience movement, okay, तो जो टैक्सेस ड्यू थे, क्योंकि सिविल डिसोबीडियंस में बोला था ना कि टैक्स नहीं पे करना, कुछ भी सरकार को नहीं देना, तो सरकार ने बोला कि भाई टैक्स जितना सिविल डिसोबीडियंस का ड्यू हुआ है वो पे कर दो। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है that is option C guys, 3 was not correct, taxes वाला यहाँ पर कोई मसला नहीं था। बात ये हुई थी कि पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ा जाएगा जो वॉयलेंस के अंदर इन्वॉल्व नहीं है, जो वॉयलेंस में नहीं थे। तो करेक्ट आंसर इसीलिए आपका यहाँ पर 1 एंड 4 है। सिविल, ये गांधी इरविन पैक्ट को थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। देखो हुआ क्या, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रही थी और राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का एक एडिशन ऑलरेडी हो चुका था, उसमें कांग्रेस ने पार्टिसिपेट नहीं किया। अब सरकार ने सोचा कि जब तक कांग्रेस जो मोस्ट एक प्रोमिनेंट पॉलिटिकल फोर्स है इंडिया के अंदर, जब तक वो पार्टिसिपेट नहीं करेगी तो ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस किसी काम की नहीं है। और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रही थी इंडिया में, तो अल्टीमेटली उन्होंने कहा कि चलो बैठ करके बात करते हैं, ठीक है। अब सरकार ने क्या किया, जनवरी 25 1931 को गांधी जी और कांग्रेस वर्किंग कमेटी के जितने भी लोग थे उनको जेल से रिहा कर दिया, ठीक है। और कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने गांधी जी को बोला कि चलो आप बातचीत करनी शुरू करो कांग्रेस के बिहाफ पे वॉइसरॉय से। और इसी बातचीत में एक पैक्ट साइन किया गया गांधी जी और वॉइसरॉय के बीच में। वॉइसरॉय रिप्रेजेंट कर रहे थे ब्रिटेन की सरकार को, गांधी जी रिप्रेजेंट कर रहे थे इंडिया के लोगों को। ये पैक्ट साइन किया गया 14 फरवरी 1931 को। इस पैक्ट को दिल्ली पैक्ट या गांधी इरविन पैक्ट भी बोला जाता है। अब इस पैक्ट में इरविन ने सरकार की तरफ से क्या-क्या चीजें एक्सेप्ट की जो सरकार ने एक तरीके से एक्सेप्ट करी। तो ब्रिटिश सरकार ने बोला कि देखो जी, जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं जो वॉयलेंस में इन्वॉल्व नहीं थे उनको हम छोड़ देंगे। जो भी फाइन हमने लगाए हैं जो अभी तक कलेक्ट नहीं हुए, जो कलेक्ट हो चुके वो तो खत्म है, जो अभी तक कलेक्ट नहीं हुए उनको खत्म कर देंगे। जो भी लैंड हमने सीज कर लिया था, जिसको अभी तक हमने किसी को बेचा नहीं है, वो लैंड वापस कर देंगे। जिन भी सरकारी नौकरों ने, जिन भी गवर्नमेंट सर्वेंट्स ने, जो भी गवर्नमेंट जॉब कर रहे थे, उन्होंने अपनी जो जॉब छोड़ी because of civil disobedience movement, उनको लीनियंट ट्रीटमेंट देंगे। कोस्टल विलेजेस के अंदर अधिकार देंगे नमक बनाने का, पर्सनल कंजम्पशन के लिए, बेचने के लिए नहीं, पर्सनल कंजम्पशन के लिए किसी को बनाना है तो वो बनाए।
Peaceful and non aggressive picketing, basically अगर आपको किसी दुकान के आगे जाकर के ब्रिटेन की सरकार, ब्रिटिश, अ, शहर की किसी शॉप, शॉप के आगे जाकर के आपको धरना देना है भैया, पिकेटिंग करना है, तो वो आप पीसफुल या नॉन एग्रेसिव वे में कर सकते हैं। जितने भी इमरजेंसी और ऑर्डिनेंसेज आए थे उन सबको विड्रॉ करने का काम, ये सब इरविन ने एक्सेप्ट किया। दो पॉइंट इरविन ने एक्सेप्ट नहीं किए। एक तो पॉलिटिकल एक्सेसेस, यानी कि पुलिस ने, अ, पुलिस एक्सेसेस यानी कि पुलिस ने जो भी, अ, एक्सेसिव पावर का यूज़ किया उसके अंदर इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी वाला उन्होंने मना कर दिया कि भाई जो हो गया वो हो गया, अब हम कोई उसमें जांच पड़ताल नहीं करेंगे पुलिस के ऊपर। दूसरा, भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, अ, बेसिकली भगत सिंह और उनके साथी का जो डेथ सेंटेंस था उसको लाइफ सेंटेंस में कन्वर्ट करने का, इसको भी डिनाई कर दिया गया। और गांधी जी ने भी कांग्रेस की तरफ से कुछ डिमांड्स उनकी मांगी मानी, जिसमें उन्होंने कहा कि हम टेम्पररीली सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को सस्पेंड कर देंगे जब तक हम राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस से वापस नहीं आ जाते। और गांधी जी ने कहा कि हम राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस जो है पार्टिसिपेट करेगी, वो भी इन्होंने एक एक्सेप्टेंस यहाँ पर दी। Okay, so this were the features of Gandhi Irwin pact जो आपको ध्यान रखने हैं। इसी के साथ हमारे 9 क्वेश्चन APFC के खत्म हो जाते हैं, ठीक है। इनको अच्छे से देखना है, ये कभी भी मत सोचना बेटा वो मिथ है सिर्फ और सिर्फ कि यूपीएससी क्वेश्चन रिपीट नहीं करता। क्वेश्चन रिपीट करने का मतलब ये नहीं होता कि वो, अ, बिल्कुल नकलची बिल्ली की तरह, अ, एक एक वर्ड चिपका दे, वो नहीं होता। कंसेप्ट तो वही रहेगा ना, गांधी इरविन पैक्ट अब यूपीएससी जाकर के कोई और पैक्ट साइन करके आ जाएगी क्या? History तो बदलने से रही, History तो वही रहेगी, वो सिर्फ और सिर्फ चीजों को समझने का तरीका होता है। बाकी कोई भी डाउट हो कमेंट में पूछ सकते हो, टेलीग्राम पे आप मुझे, अ, पूछ सकते हो, ठीक है, व्हाट्सएप कर सकते हो, मेल कर सकते हो। कई बार आप टेलीग्राम करो, व्हाट्सएप करो, मेल करो तो हो सकता है थोड़ा सा डिले हो जाए आंसर के अंदर, तो ये मत समझना कि सर तो इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है, हो सकता है थोड़ा डिले हो जाए बट आंसर आएगा। 24 आवर्स का टाइम तो लेकर के आप चलना। ओके, चलिए मिलेंगे अब नेक्स्ट क्लास में दोस्तों। Take care and bye.